किछन में स्मिधा कीडो सोई में तो फ्रांट्स मैंने आज अपने किछन एक बहुत ही टेस्ट डिलिस्टिस तैयार किया है तो चलिए मैं दिखाती हूं आए हमारे किछन में तवे को गरम कर लिया थोगा साइस में डाला मस्टरड और पहले हम कर लेते हैं बादाम को कुरकु अच्छा होता है मेरे डिसमें लगने वाले कुछ इंग्रेस्टिस तो देखें मैंने इंग्रेटिंस में लिया हूश में मटर का दानी कुछ लिए मैंने आलू-बॉइल के एक काम हमारे निबढ जाएंगे तो हमारे डिस्च चल्दी तयार होंगे इसमें तो लॉंग प्रोसेस लगता है तो फ्रांट वीडियो में बने रहेगा और लाइक और सब्सक्राइब करते रहेगा इससे हमें मोटिवेशन मीले और अब हो सेकता हमारे वीडियो को सेर जरूर किजेगा मेरी पैन गरम हो चुकी और उसमें मस्टर्ट ओयल हीट हो चुका है और मैंने डाल दिया है गार्लिक को और इसमें गुलावी होने तक इसको फ्राइब करूंगी मेरी गार्लिक हो चुकी है खरी ब्राउन तो मैं डाल देता हुआ चॉप ग्रीन चिली को इसे और देखेह मैंने सकत्वाई गुलाबी कुख करके हैं अब इसमें डाल देते हैं कटा हूया फ्याज छिसे में गुलाभी होने तक हैं इस भी कॉख करना है । मेरे चौप्ट मसाले गुलाबी हो चुक्य और में ढल website साथ हम ढल देंगे की इसमें we teach इसके कोडिंग हम्साल टालेगे और इसको इसमें थोड़ी हल्दी भी हमैट कर देते हैं और करते हैं सभी को मिक्स अची तरशे पर इसको कभर कर देते हैं इससे कि अधि यह तक हमारी पीस कुक हो चुकी है मेरे बेबी की ठी ठूली और बदमाशा शुरूर है तो चले इसको भी आप इंज्वाइए कर लिए साथ साथ में तो चले चलते हैं नेक्स स्टेप में क्योंकि हमारे पीज भी कुख हो चुके हम इसमें थोई चिली फ्लेक्स भी डाल दे रहे हैं यह तो ऑप्शन है आप डालो या ना डालो है हमारे सारे मसाले कुख हो गया हम डाल देते हैं क्रश्च की हुए आलू को जोकी मेर ने बॉइल को क्रस्च करके रखा था और हम इसे आलू को अच्छी प्लेक्स कर देंगा और थोड़ी देव प्रियों को हमारे आलू में सारे मिल्साले मिल्स भूगया है और हम इन सारे आलू में मोटे-मोटे लगान हैं और सावी अच्छी लगे रहे हैं तो इसको हम यह अद्वाक्रत निक्स कर देंगे तो फोड़ा फ़टशी खालेगाए तो यह उन्सी को डि स्टाफिंग को एक वाल में चांसफर कर लेते हैं मेरी स्टाफिंग तयार हुगी है मैंने इसे थोड़ी दिर धंडा होने लिए रख दिया था अब इसको हम गुल-गुल साइज में इसको लड़ू उठी आकार में इसका सभी को साइज रड़ी करके रख लेते हैं एक साथ बना कि इसको तयार कर लेते हैं मेरी स्टाफिंग के सारे लड़ू बनकी हो गया है रेड़ी तो दीखे मैंने इस तसे सब को लड़ू बना के रड़ी कर लिया है अभी हमारे डिक्स बनाने के लिए कुछ और चीजे कुछ पर्था करना है तो चलिए देखे मेंने एक मसीन लिया है जिसमें हम करेंगे अपने एक को बॉइल तो चलिए करते हैं अपने एक को बॉइल देखे मेरे एक बॉइल हो चुके हैं अब इससे निकाल देते हैं और ठंडा कर लेते हैं कुछ तेल के लिए हम तो इसको पानी में कुछ तो पहे देंगे तो जहीं ठंडा हो जाएगा देखे मैं इसे पानी में धोलिया था और इसको हम छील लेते हैं धंडा हो गया मेरा अंडा कि अधिस को बनाने के बहुत सारे इंग्रेटेंच अब बहुत सारे चीजे को लेना पड़ता है तब जाते यह टिस्पन के तयार होती है तो चलिए पहले हम रेडिक कर लेते फिर जलते निक्स टेप अट्स लाइक अगन सब्सक्राइब करते रहेगा देखे मैं इस्टेश यह कठा की है तो वेल आइकन को प्यारा प्यारा सब्सक्रामेंट्स तो देखे मैंने एक को भी दो भागों में कटिंग कर दिया है आँ चलिए रेडि करते हैं आपने दिलिस और टेस्टी टेस्ट को बनाने की पैयारी शुरू करते हैं कि मैंने ले लिया है एक छोटे से बॉल में कांट फ्लो जिसका मैं घोल तयार कर दे रही हूं यह देखे मैंने घोल तयार कर देश्का घोल ज्यादा प्थीन नहीं होना चाहिए मोटा ही होना चाहिए कि और मैं चली एक छोटे से बॉल में मैं ले ले रहे कुछी डेट क्रम्स जिसमें मैंने एड कर दिया है थोड़ी हल्टी और थोड़ी लाल में इस पावडर और मैंने चाट मसाली इसमें यूस कर दी है और चली आपस में मिक्स कर दे नहीं है इसमें मैंने नमक पी डाला है तो चलिए इसको मिक्स कर दे रहा है देखिए हमारे इंग्रेटेंस बन किया हो गए है अब जाके फुल इंग्रेटेंस रड़ी को यह जो कि हमारे इस डिस को बनाने के लिए पॉर्फेक्ट है इस डिस को बनाने के लिए हम आलू के लड़ू में इस आधी कटे ही एक को स्टफ करेंगे तो देखिए मैंने स्टफ कर दिया है अच्छी तो स्टफिंग करनी है कि चारो साइड लेर जो है आलू का आ जाए तो मेरा देखिए लेर आ चुका है आलू का कर देते हैं काउन्फ्रोर की खोल में चारो साइज से काउन्फ्रोर का कोटिंग लगा देंगे तो यह हमारे हो गई है अब हम इसे प्रेट क्रम्स में अच्छे तरह से लपेट करके चारो साइज अब ब्रेट कर लेते हैं और ये देखे मैं इस तरशे में सभी का बना करके रड़ी कर देती हूं ये किक बना करके लख दे रही हूं मैंने अपनी मेटेल को दो तरशे स्टप किया एक बार तो मैंने स्टपिंग किया उसके अंदर होल करके स्टपिंग किया दूसरा जो है मैंने वही साइज में इसको हाथ से चप्ता करके उसके बास से अबने इसको डाल करके अंडे को स्टप किया ये ज्यादा एजी प्रोसेस लगा ये हमारे डेविल चप हो गया है था होने के लिए रेडी हम इसे करते हैं फ्राइब फ्राइब से लिए फ्राइब नहीं है आज बैठा दे रहे हैं अपने फ्राइब पैन को फ्राइब करने के लिए इस टेविल चप को इसमें डाल देते हैं रिफाइंड ओयल मैंने व्यूश्किया यह जांज पेस हमें फ्राइब करना नहीं है इससे उलगते पुलगते रहना है और देखी यह मेरी हो गई है वेडी डेविल चप अच्छे तरशे फ्राइब हो चुका है अब हम इसे एक किक्तर के निकाल देंगे इस पेपर में या पिशू पेपर में आप निकाल सकते हैं इस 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 में जो जितनी वी टेल एप्सॉर्प किये हैं सारे तेल निकल जाए इस पेपर के अंदर चलिए हम निकाल देते हैं अपने चौप को यह रड़ी हो चुके हैं हमारे तो चलिए करते हैं प्लेटें इस डेविल चप को तो ले लेते हैं अपने डेविल चप को और सजा देते हैं इस बॉल में इसको बारिक कटे हुए प्यास सजा दे रहे हैं और इसकी ऊपर डाल दे रहे थोड़े से लेमन जूस और हम डालेंगे फ्लैक साल्ट और चाट मशाला अब मेरे हरी धने के पत्ति से पूरी होगे हमारी गार्निशिंग और यह हो गई हरी चपनी भी साथ में मैं ने ले लिए तो इस तुरह मेरी डेविल चप के पूरी डिस हो गई है रेडी तो चलिए इसको खाते हैं और इंज्वाइ करते हैं प्रेंट कर वीडियो हमारे अच्छे लगती है आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर किजिएगा और लिख किजिएगा प्यारा प्यारा से कमेंट और आप जरूर बताई कि आप कहां से हमें देख रहे हैं मुझे भी अच्छा लएगा कि मेरे वीडियो को कहां कहां से लोग देख रहे हैं तो फ्रेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ ओकी बापाई सी यू ठेक क्या